नमस्कार दोस्तों, Business Mantra में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम नए बिजनेस, कैरियर, Motivation, मार्केटिंग आदि के बारे में जानकारी देते हैं। इस बार हम जानकारी दे रहे हैं महंगे कपड़ों की धुलाई कर मोटी कमाई कैसे करें। यह बिजनेस है Door To Door लॉन्ड्री का बिजनेस। इसे कैसे शुरू किया जाए, इस बारे में वीडियो में पूरी जानकारी दी जा रही है। कीमती कपड़ों की सफाई के लिए ड्राईक्लीन में दिए जाते हैं। देखा गया है वहाँ से कपड़े आने के बाद कपड़ों के स्ट्रक्चर और रंगत में फ़र्क आ जाता है। आजकल डिजाइनर साड़ियों के साथ साथ हैवी वर्क किए गए लहंगे, ब्लाउज और चुनरी भी इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐसे कपड़े लॉन्ड्री से जब वापस आने पर पता चलता है कि कपड़े में इस्तेमाल किए गए मोती, कुंदन, कांच निकले हुए हैं, जरी उधड़ी हुई है। कपड़ों की हालत देखकर मानो जान ही निकल जाती है। दुकानदार से शिकायत करने पर उनका एक ही जवाब होता है, पहले से ही ऐसा था। इसलिए महंगे कपड़े आजकल घर पर ही धोने का चलन बढ़ रहा है। अमीर लोग, कॉलेज में पढ़ने वाले स्टूडेंट, हॉस्टल में रहने वाली युवतियाँ ऐसे लोगों की तलाश में रहते हैं जो महंगे कपड़े को इस तरह से साफ़ करें कि उनकी चमक बरकरार रहे। इसके लिए एक्स्ट्रा खर्च करने के लिए भी तैयार रहते हैं। देखा गया है मार्केट में ड्राईक्लीन के लिए जो शॉप है, अधिकतर शॉप वाले स्वयं अपने यहाँ ड्राईक्लीन नहीं करते हैं। ड्राईक्लीन के लिए कपड़े किसी ड्राईक्लीन फैक्ट्री में भिजवाते हैं। वहाँ के कारीगर अक्सर कपड़े जल्दी वॉश करने के चक्कर में रहते हैं। ऐसे में वे सभी कपड़ों पर सही तरीके से ध्यान नहीं दे पाते हैं। दूसरी बात, आज कपड़ों के स्ट्रक्चर के हिसाब से अधिकतर फैक्ट्री में ड्राईक्लीन की पुरानी पद्धति ही अपनाई जा रही है, जिसके वजह से कपड़े सुरक्षित नहीं रहते हैं। हमारा नया बिजनेस आइडिया यह है कि ऐसे में यदि door to door dry clean की व्यवस्था यदि उपलब्ध कराई जाए तो अच्छा रिस्पांस मिल सकता है। जैसे ही लोगों को Door To Door महंगे कपड़े ड्राईक्लीन करने के बारे में पता चलेगा, लोग ज़रूर संपर्क करने लगेंगे। Door To Door महंगे कपड़ों के ड्राईक्लीन का बिजनेस शुरू करके काफ़ी अच्छी कमाई कर सकते हैं। इसके लिए कुछ बातों को ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। इस बिजनेस को शुरू करने के पहले कुछ तैयारी ज़रूर कर ले। सबसे पहले आजकल के नए स्ट्रक्चर के कपड़ों को कैसे वॉश किया जाता है तथा उनकी देखभाल के बारे में सारी जानकारियाँ इंटरनेट पर सर्च कर ले। इसके साथ कपड़ों के ड्राईक्लीन के बारे में अधिक जानकारी के लिए किसी पहचान वाले टेक्सटाइल इंजीनियर या फैशन डिजाइनर का कोर्स किए स्टूडेंट की मदद ले सकते हैं।
सफाई और देखभाल के बाद आता है कपड़ों पर लगे दाग धब्बों को छुड़ाने की। कपड़ों पर लगे दाग धब्बों को छुड़ाने के लिए आप होम टिप्स वाली कुछ पुस्तकें लेकर आए, साथ ही इंटरनेट पर इस बारे में सर्च कर लें। आपको कपड़े के दाग धब्बे छुड़ाने के हज़ारों टिप्स मिल जाएंगे। आजकल हर महंगे कपड़ों में टैग लगकर आते हैं, उसमें यह जानकारी दी हुई होती है कि कपड़ों की सफाई कैसे की जाए। इस बारे में कपड़े के टैग पर दिए गए निर्देश को देखकर आसानी से समझ सकते हैं कि उस कपड़े को कैसे क्लीन करना है। टैग पर लिखा हो ओनली ड्राई वॉश तो उसे बड़ी आसानी से ड्राई वॉश कर सकते हैं। ड्राईक्लीन लिखा होने पर कपड़ों पर ड्राईक्लीन करें। टैग पर लॉन्ड्री मशीन का लोगो बना हो और उस पर क्रॉस किया हो तो आप समझ जाए उसे किसी भी तरह के स्पिन साइकिल वाली मशीन में धुलाई करना मना है। जिस टैग पर एयर ड्राई ओनली लिखा है तो मतलब होता है इसे सीधा हवा में सुखाना है, वॉशिंग मशीन में नहीं। मेरे कहने का मतलब है लेबल को ठीक से स्टडी करके किसी भी महंगे कपड़े को साफ़ किया जा सकता है। पहले ड्राईक्लीन के लिए पेट्रोलियम पदार्थ जैसे नेफ्था, पेट्रोल या स्पीड का इस्तेमाल किया जाता था। यह पदार्थ काफ़ी ज्वलनशील केमिकल्स है। इसका उपयोग घर में करना काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है। इससे कभी भी आग लगने की संभावना होती है। उसके स्थान पर आजकल पेट्रोलियम पदार्थ कार्बन टेट्राक्लोराइड, ट्राइक्लोरोएथेन, पैराक्लोरोएथिलीन तथा हेलोजन हाइड्रोकार्बन का उपयोग किया जा रहा है। यह केमिकल तेज़ी से वाष्पित हो जाते हैं, जिससे कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। साथ ही इनकी गंध भी नहीं रहती है। रेशे और रंगों को भी क्षति नहीं पहुंचाते हैं। न ही इससे कपड़ों में सिकुड़न आती है। कपड़े दिखने में चमकदार और कोमल बने रहते हैं। यदि आप door to door dry clean का बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो कुछ और बातों पर भी ध्यान दें। इस काम को करने के लिए थक कर चूर होने की आवश्यकता नहीं है। दिन में दो चार कपड़े ही सफाई करें। कपड़ों की सफाई के चार्ज हाई रखें। एक डिजाइनर साड़ी या सूट की क्लीन के लिए दो तीन सौ रुपये से कम चार्ज न करें। इस तरह से आप दिन भर में पाँच सौ से आठ सौ रुपये आसानी से कमा सकते हैं। बिजनेस को शुरू करने के पहले इसके प्रचार पर भी ध्यान दें। इस बारे में पॉम्पलेट को अपने एरिया में डिस्ट्रीब्यूट होने वाले न्यूज़ पेपर में डलवाएं, खासकर इंग्लिश पेपर में ज़रूर डलवाएं।
सोशल साइट व्हाट्सएप पर भी अपने ड्राईक्लीन बिजनेस की पब्लिसिटी करें। इस बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमारे वीडियो व्हाट्सएप ऐप पर बिजनेस करें को देख सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, आपको ये नया बिजनेस आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। इस आइडिया में अपनी ओर से कुछ नए क्रिएशन जोड़कर इसे इम्प्रूव कर सकते हैं। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। जो लोग इस चैनल पर नए आए उन्हें बता दें कि Business Mantra में नए business ideas, career, motivation, earn money के बारे में जानकारी दी जाती है। यदि आप हमारे वीडियो को नियमित पाना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आज इतना ही, फिर मुलाकात होगी नए वीडियो में एक नए बिजनेस आइडिया के साथ। नमस्कार।